दोस्तों मैं आपको प्रूफ के साथ बताऊंगा कि अगर आपका कोई फोटो या फिर वीडियो डिलीट हो गया है तो उसे आप वापस अपने फ़ोन में कैसे ला सकते हो। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर अपने फ़ोन की गैलरी को हम ओपन कर लेते हैं और चले आते हैं वीडियोस में। टोटल जो मेरे फ़ोन में वीडियो है वो है तेरह, यहाँ पर आप ऊपर में देख सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं कि जितना भी मेरा वीडियो डिलीट हो गया था वो यहाँ पर आ चुका है और यहाँ से अपने वीडियोस को वापस हम ले सकते हैं। जी हाँ, यहाँ पर ये एप्लीकेशन बहुत ही बेस्ट है और आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको सारा जो प्रोसेस है वो कैसे करना है जिससे कि आपका जो डिलीटेड वीडियो है या फिर फोटो है वो वापस आपके फ़ोन में आ जाए। दोस्तों मैंने बहुत सारे एप्लीकेशन ट्राई किए हैं, जो कि यहाँ पर एक एप्लीकेशन जो सबसे टॉप में था वो एप्लीकेशन मैं यहाँ पर आपको खोल कर दिखा देता हूँ। दोस्तों कोई ऐसा एप्लीकेशन नहीं है जो कि ये काम करता है सही तरीके से। यहाँ पर देख लीजिए, ये जो एप्लीकेशन है मैं यहाँ से रीस्टोर करता हूँ। रीस्टोर करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा ऐड आ रहा है, तो सिंपल हम क्या करेंगे, इस ऐड को हम कट कर देंगे, ठीक है। अब यहां पर आप देख सकते हो restore deleted videos, okay. Simple हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद बहुत सारे इस एप्लीकेशन में ऐड आ रहा है, लेकिन जो मैं आपको अभी एप्लीकेशन इसके बाद बताने वाला हूं वो रियल एप्लीकेशन है और उसमें एक भी ऐड आपको देखने को नहीं मिलेगा और रियल वर्क भी करता है वो। यहां पर देखिए ये डिलीटेड फाइल फाउंड, ये हमारा वीडियोस को ढूंढ रहा है और देखते हैं उसके बाद ये कितना वीडियोस ढूंढ कर निकाला है और कौन सा वीडियो हमारा ढूंढ कर निकाला है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही दिखा दिया कि मेरे जो गैलरी में वीडियोस है वो सिर्फ तेरह वीडियो है, टोटल मिलाकर तेरह वीडियो है। और यहां पर देख लीजिए डिलीटेड फाइल फाउंड इसने कितना किया है, तेरह वीडियो को फाउंड किया है। मतलब कि जो मेरे फोन के गैलरी में वीडियो है वही सिर्फ यहां पर इसने ढूंढ कर निकाला है। जो मेरे फोन में अवेलेबल है उसी वीडियो को यहां पर इसने ढूंढ कर निकाला है। ये आप लोग देख लो, अभी भी ये लोडिंग ले रहा है और लोडिंग होने के बाद यहाँ पर देखिए शो डिलीटेड फाइल्स, यहाँ पर ओपन करते हैं, इसे कट करते हैं तो आप देख लो कि मेरा जो वीडियो है जितना भी मेरे फ़ोन में है अवेलेबल वही वीडियो यहाँ पर दिखा रहा है। तो ये सारे एप्लीकेशन काम नहीं करते हैं, लेकिन मैं आपको जो अभी एप्लीकेशन बताने वाला हूँ वो रियल वर्क करता है और उसमें क्या क्या सेटिंग करना है, कैसे प्रोसेस करना है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं हम लोग को स्टार्ट। मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं technical expert Baba YouTube channel. दोस्तों इस एप्लीकेशन को बताने से पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि ये एप्लीकेशन जो है वो आपको मिलेगा कैसे। उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र जैसे ही आप ओपन करोगे, यहाँ पर आपको गूगल पर सर्च करना है न्यू सरकारी Okay, exam E X A M dot com. Okay, यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, आप इसे देखकर और लिख लो और इसे आप सर्च कर लो। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक सर्च का ऑप्शन मिलेगा जिस पर आपको लिखना है D R D O. Okay, इतना लिखकर और आपको इसे सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद दोस्तों आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा, D R D O C E P T A M. Okay, यहाँ पर कैप्टन, यहाँ पर सिंपल इसे ओपन कर लेंगे और इसके अंदर से आकर उस सीक्रेट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे आप, ठीक है। अब यहाँ पर आपको उस एप्लीकेशन को ओपन कर कर दिखा देता हूँ कि आपका जो Video और Photo है वो वापस कैसे आ सकता है। यहाँ पर आप देख लीजिए, अभी भी मेरे गैलरी में, यहाँ पर मैं आपको गैलरी ओपन कर कर दिखा देता हूँ। गैलरी अगर ओपन करते हैं तो अभी भी यहाँ पर देखिए चौदह Video है। अभी स्क्रीन रिकॉर्ड, अ, मतलब मैं पॉज कर रहा हूँ तो यहाँ पर Video बढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर चौदह Video है, लेकिन यहाँ पर सारे वीडियोस को वापस लाने के लिए आपको क्या करना है, इस सीक्रेट एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड करना है। यहाँ से एग्री कर लेंगे। एग्री करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ पर रिकवर एंड ट्रांस, अ, ट्रांसफ़र एवरीथिंग, यहाँ पर सब कुछ आप जो है वो कर सकते हो। यहाँ पर सिंपल इसे कट कर देंगे। कट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर Photo, Video, ऑडियो फाइल्स जो भी आपका डिलीट हुआ है इस एप्लीकेशन से आप उसे रिकवर कर सकते हो, वापस आ जाएगा बिल्कुल सही समा, अ, सही सलामत और उसी क्वालिटी में, जो क्वालिटी में आपका डिलीट हुआ है वही क्वालिटी में आपका जो है वो रिकवर होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा Photo Video यहीं पर दिखाने लगा है। यहाँ पर वीडियोज़ में आएंगे, वीडियोज़ में आने के बाद यहाँ पर ये देख सकते हैं स्कैनिंग, अ, फा-, फाइल फाउंड यहाँ पर कर रहा है और ये पूरा स्कैन कर लेगा। स्कैन करने के बाद यहाँ पर आप देख लीजिए मेरे पूरे टोटल वीडियोस को वापस यहाँ पर लाकर रख दिया है और कितने हमारा वीडियोस है वो सारा यहाँ पर आप देख सकते हो एक हज़ार अठहत्तर इन टोटल, मतलब एक हज़ार से भी ऊपर मेरा Video जो है वो डिलीट हुआ है और वो सारा Video यहाँ पर वापस आ गया है। हमारे गैलरी में दिखा रहा है सिर्फ तेरह, ठीक है। अगर मान लीजिए कि मुझे यहाँ से कोई भी Video रिकवर करना है, उसे हम आसानी से रिकवर कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि मुझे इस Video को रिकवर करना है, तिरानवे एम बी का है, सिंपल हम इस Video पर टिक करेंगे। टिक करने के बाद यहाँ पर बता रहा है वन सेलेक्टेड तिरानवे एम बी, आपको यहाँ पर रिकवर पर क्लिक करना है। जैसे ही आप रिकवर पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, दो हज़ार तीन सौ ईयर और सात सौ पचास रुपया मंथ। ओके, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपको इसमें कुछ पेमेंट करने होंगे। जी हाँ, ये बिल्कुल रियल एप्लीकेशन है और ये आपका जो Photo Video डिलीट हो गया है उसे ये आसानी से रिकवर कर सकता है। तो यहाँ पर अगर आप, अ, साल का लेना चाहते हो तो यहाँ पर एक साल का ले सकते हो। अगर यहाँ पर आप एक मंथ का लेना चाहते हो तो यहाँ पर एक मंथ का आपको सात सौ पचास में मिलेगा। और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस एप्लीकेशन को आप फ्री में भी यूज कर सकते हो। जैसे काइन मास्टर का मोड वर्जन आता है और भी बहुत सारे पेड एप्लीकेशन है जिसका मोड वर्जन आता है, उस तरह से इस एप्लीकेशन का भी पे, मोड वर्जन आता है। तो आप ट्राई करो, जैसे मैंने आपको डाउनलोड करने के लिए बताया उस तरह से डाउनलोड करो। अगर आपके फ़ोन में वो एप्लीकेशन सपोर्ट करता है तो आप फ्री में उसे यूज कर सकते हो। अगर नहीं करता है तो यूट्यूब पर इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस हैं, वहां से आप देखकर और इस एप्लीकेशन को मोड वर्जन में भी यूज कर सकते हो। ओके, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको बहुत ही ज़रूरी कोई ऐसा फोटो और वीडियो है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो उस वीडियो को आप यहाँ पर बिल्कुल सही में ला सकते हो। बिल्कुल रियल एप्लीकेशन है। वो सारे एप्लीकेशन जो फ्री एप्लीकेशन होते हैं उन सारे एप्लीकेशन में आपका काम नहीं होगा, आपका फोटो वीडियो वापस नहीं आएगा। चाहे जितना भी आप एप्लीकेशन ट्राई कर लो, आपको कुछ ना कुछ पेमेंट करना ही पड़ेगा, तब जाकर आपका फोटो वीडियो वापस आएगा। और ये एप्लीकेशन बिल्कुल सटीक एप्लीकेशन है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। डाउनलोड कैसे करना है मैंने आपको पहले ही बता दिया है। ओके, तो एक बार आप जरूर ट्राई करना। अगर आपका कोई इंपॉर्टेंट फाइल हो, वीडियो हो, फोटो हो या फिर डॉक्यूमेंट्स हो, वो सारा वापस आ जाता है। सात सौ पचास रुपये महीना है तो वो आप लगा लेना। ओके, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा। और आपका क्या ओपिनियन है इस एप्लीकेशन पर आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।